नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Rahul exam race पे। दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए जीके के महत्वपूर्ण 1000 प्रश्नोत्तर सीरीज़ की नई वीडियो लेके आया हूँ, जो कि आप लोग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, ये क्वेश्चन NCL के हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, इसलिए मैं चाहूँगा कि आप लोग इन क्वेश्चनों को ध्यान से नोट डाउन कीजिएगा ताकि आप लोग इसको एग्जाम के टाइम पे सही से रिवीजन कर सकें। तो दोस्तों, अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साइड में दिख रहे बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। दोस्तों, अगर आप लोगों ने इससे पहले कि मेरी वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जहां से आप लोग जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों, चलते हैं क्वेश्चंस की ओर और देखते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्न क्या है। तो क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के किस राष्ट्रपति ने पूर्व में लोकसभा अध्यक्ष का पद भी संभाला था? तो बताइए फ्रेंड्स, भारत के किस राष्ट्रपति ने पहले लोकसभा अध्यक्ष का पद भी संभाला था? तो कौन थे वो राष्ट्रपति दोस्तों? नीलम संजीवा रेड्डी। जो नीलम संजीवा रेड्डी थे दोस्तों, सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति बने थे। दोस्तों, इनकी आयु जब चौंसठ वर्ष थी तभी राष्ट्रपति चुने गए थे। ठीक है दोस्तों, और ये भारत के छठवें राष्ट्रपति थे। तो ये बातें ध्यान रखनी है आप लोग को। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जैन धर्म के प्रवर्तक कौन थे? बताइए फ्रेंड्स, जैन धर्म के प्रवर्तक कौन थे? कौन थे दोस्तों? ऋषभदेव। ऋषभदेव जैन धर्म के प्रवर्तक थे। और दोस्तों, जो ऋषभदेव हैं वो प्रथम तीर्थकार भी थे। तो ये बात भी ध्यान रखनी है आप लोग को। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जननी जन्मभूमिश्च के रचयिता कौन है? तो बताइए फ्रेंड्स, जननी जन्मभूमिश्च के रचयिता कौन है? तो कौन है दोस्तों? महर्षि वाल्मीकि। महर्षि वाल्मीकि जननी जन्मभूमिश्च के रचयिता हैं। और दोस्तों, जो महर्षि वाल्मीकि हैं उन्होंने ही रामायण की रचना की थी। तो ये बात ध्यान रखनी है आप लोग को। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उस, उस तीर्थ स्थल का नाम क्या है जो पितरों के पिंडदान के लिए प्रसिद्ध है? तो बताइए फ्रेंड्स, उस तीर्थ स्थल का क्या नाम है जो पितरों के पिंडदान के लिए प्रसिद्ध है? तो क्या नाम है दोस्तों? गया। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। कौन महापुरुष संस्कृत व्याकरण के जनक थे? तो बताइए फ्रेंड्स, वह कौन से महापुरुष थे जिन्होंने संस्कृत व्याकरण की रचना की थी? वह कौन से महापुरुष थे जो संस्कृत व्याकरण के जनक थे? तो कौन थे दोस्तों? पाणिनि। पाणिनि को संस्कृत व्याकरण का जनक कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, और जो दोस्तों पाणिनि है उन्होंने एक अष्टाध्यायी की रचना भी की थी। और दोस्तों एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और है, पाणिनि ने अष्टाध्यायी की रचना की थी, तो ये आप लोग को ध्यान रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो बताइए फ्रेंड्स, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है दोस्तों? तमिलनाडु में। तमिलनाडु में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। और दोस्तों तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई है। और तमिलनाडु के वर्तमान में सीएम कौन है दोस्तों? ई के पलानीस्वामी। और गवर्नर कौन है दोस्तों वर्तमान में तमिलनाडु के? बनवारी लाल पुरोहित। तो ये बातें ध्यान रखनी है आप लोग को। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नर्मदा नदी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच से होकर बहती है? तो बताइए फ्रेंड्स, नर्मदा नदी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच से होकर बहती है? तो कौन कौन से पर्वत श्रृंखलाएं दोस्तों? सतपुड़ा और विंध्याचल। सतपुड़ा और विंध्याचल पर्वत श्रृंखलाओं के बीच से नर्मदा नदी बहती है। और दोस्तों जो ये नर्मदा नदी है दोस्तों वह मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलती है और पश्चिम की ओर बहते हुए खंभात की खाड़ी में गिर जाती है। ठीक है दोस्तों, तो ये बातें भी ध्यान रखनी है आप लोग को। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो बताइए दोस्तों, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? आप लोगों से काफ़ी स्टूडेंट जानते होंगे दोस्तों। तो किसकी कमी से होता है दोस्तों? विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक बीमारी होती है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों मुझे आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि विटामिन डी की कमी से कौन सी बीमारी होती है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो बताइए फ्रेंड्स, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे दोस्तों? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी हमारे संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो क्वेश्चन है दोस्तों, हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? तो बताइए फ्रेंड्स, हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? तो कौन सा है दोस्तों? शक संवत। तो ये ध्यान रखिएगा आप लोग। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। तो बताइए फ्रेंड्स, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है? तो वो कौन सी ग्रंथि है दोस्तों? पीयूष ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? तो बताइए फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? तो कौन थे दोस्तों? त्रिगवेली। जो त्रिगवेली थे वो संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव थे। और दोस्तों जो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय है वो कहाँ स्थित है दोस्तों? न्यूयॉर्क में। ठीक है, ये ध्यान रखना। और जो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो स्थापना हुई थी दोस्तों वो कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी। ठीक है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो बताइए फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है दोस्तों? चौदह सितंबर को। चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। दोस्तों क्वेश्चन एग्जाम पॉइंट व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग इन क्वेश्चनों को ध्यान से नोट डाउन कीजिएगा। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों, काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो बताइए फ्रेंड्स, काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो किस राज्य में स्थित है दोस्तों? असम में। असम में काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य स्थित है। ठीक है दोस्तों, और जो असम की राजधानी क्या है दोस्तों? दिसपुर। और वर्तमान में असम के जो सीएम है, मुख्यमंत्री है कौन दोस्तों? सर्वानंद सोनोवाल। ठीक है दोस्तों, और गवर्नर कौन है असम के इस समय वर्तमान में? जगदीश मुखी। ठीक है, और दोस्तों एक चीज़ और है असम में, असम में क्वेश्चन करंट अफेयर का है दोस्तों, इसको भी ध्यान में रखिए आप लोग, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को नेशनल पार्क में बदलने की घोषणा की गई है? तो ये कौन सा है दोस्तों? Dehing Patkai. Dehing Patkai wild life sanctuary को बदलने की घोषणा की गई है। ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन आप लोग ध्यान में रखिएगा। और दोस्तों हाल ही में अभी काजीरंगा नेशनल पार्क में एक गोल्डन टाइगर पाया गया है। ठीक है दोस्तों, तो ये बातें ध्यान रखनी है आप लोग को, करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, और काजीरंगा जो नेशनल पार्क है दोस्तों किस लिए इंपॉर्टेंट है? क्योंकि वहाँ पर एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मध्य प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? तो बताइए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? तो कौन है दोस्तों? शिवराज सिंह चौहान। शिवराज सिंह चौहान है वो मध्य प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री है। और वर्तमान में दोस्तों गवर्नर कौन है मध्य प्रदेश के? तो लालजी टंडन। ठीक है, और राजधानी क्या है मध्य प्रदेश की? भोपाल। तो ये बात भी आप लोग को ध्यान रखनी है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो कौन सा था दोस्तों? उदंत मार्तंड। ठीक है दोस्तों, जो उदंत मार्तंड है वो हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र था। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना आप लोग। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का क्या नाम है? बताइए फ्रेंड्स, उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का क्या नाम है? तो क्या नाम है दोस्तों? हिमाद्री। और दोस्तों हिमाद्री को कैसे याद कर सकते हैं हम? जैसे उत्तर में हमारे हिमालय स्थित है, तो जो हमारे उत्तरी ध्रुव में जो अनुसंधान केंद्र स्थित होगा उसको हम हिमाद्री कहते हैं। तो इस नाम से हम इसको रिलेट करके याद कर सकते हैं कि उत्तर में हिमालय है और उत्तरी अनुसंधान केंद्र क्या है? हिमाद्री हमारा। तो इस इस तरीके से आप लोग रिलेट करके इसको याद कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? तो बताइए फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? तो क्या है दोस्तों? मैग्नीशियम। मैग्नीशियम जो है दोस्तों क्लोरोफिल का खनिज घटक है। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
किसके जन्मदिन को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो बताइए फ्रेंड्स, वो व्यक्ति कौन है जिनके जन्मदिन को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो कौन है दोस्तों? मेजर ध्यानचंद्र। जो मेजर ध्यानचंद्र जी हैं उनके जन्मदिन को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा आप लोग। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो बताइए फ्रेंड्स, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो कहाँ की गई थी दोस्तों? सिंगापुर में। सिंगापुर में आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की गई थी। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, जो कि आज का आप लोगों को सरप्राइज क्वेश्चन है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों यह है आपका सरप्राइज क्वेश्चन, जिसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो दोस्तों ये थे आज के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न। मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नया है तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और एक प्यार से कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी। तब तक दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, वंदे मातरम।